ये कहानी है कमल और रवि की, जो एक ही क्लास में पढ़ते थे और बहुत ही अच्छे दोस्त थे। रवि सीधा साधा था, लेकिन कमल बहुत चालाक था। रवि कमल को अपना सच्चा दोस्त मानता था और हमेशा उसकी मदद करता था, जबकि कमल ने रवि को सिर्फ अपने मतलब के लिए दोस्त बनाया हुआ था। रवि पढ़ने में बहुत होशियार था और इसी बात का फायदा कमल उठाता था। ऐसे ही एक दिन।
अरे रवि आ गया तू, कब से तेरा इंतजार कर रहा हूँ। जल्दी आ, तुझसे बहुत जरूरी काम है मुझे। हाँ भाई, हाँ बता भाई क्या बात है? यार वो आज ना मुझे पापा के साथ मॉल जाना है। वो मैंने तुझे बताया था ना मार्केट में जो नया वीडियो गेम आया है, उसे खरीदने के लिए मैंने पापा को मना लिया है। तो क्या तू मेरा होमवर्क कर देगा? प्रॉमिस करता हूँ यार, वीडियो गेम से मिलकर खेलेंगे यार। रहने दे, मुझे नहीं खेलना वीडियो गेम। तू मेरा भाई है यार, तेरे काम को मैं कभी मना कर सकता हूँ क्या? तू फिक्र मत कर, आराम से जा, अपनी कॉपियां दे दे मुझे, मैं शाम तक सारा काम करके तेरे घर तेरी कॉपियां पहुंचा दूंगा। तू सच में मेरा भाई है यार, चल मैं तुझे अपनी कॉपियां देता हूँ। ओके।
कमल इसी तरह रवि का फायदा उठाता था। कमल के पिता एक अमीर बिजनेसमैन थे, जबकि रवि के पिता एक प्राइवेट कंपनी में सिर्फ एक एम्प्लॉय थे। रवि कमल से बहुत प्यार करता था। उसे इस बात का एहसास ही नहीं था कि कमल की दोस्ती सिर्फ मतलब की है। कमल अपने हर काम के लिए रवि पर ही निर्भर था। उस दिन शाम को जब रवि कमल का सारा होमवर्क करके उसकी कॉपियां लेकर उसके घर पहुंचा तो उसे देखकर कमल की मां सुनीता ने उससे पूछा, अरे रवि तुम आओ बेटा, कैसे हो तुम?
अच्छा हूँ आंटी जी, आ, ये मैं कमल की कॉपियां लेकर आया था, उसे दे दीजिएगा।
अच्छा, पर ये कॉपियां तुम्हारे पास कैसे?
आंटी वो वो दरअसल मेरा ना काम पूरा नहीं था, तो इसलिए मैंने कमल से मांगी थी उसकी कॉपियां।
मैं तुम्हें भी अच्छे से जानती हूँ और कमल को भी। मुझसे झूठ नहीं बोल पाओगे तुम। उसने फिर से तुमसे अपना होमवर्क कराया है ना?
नहीं नहीं आंटी जी, ऐसा नहीं है, मैं वो मैं मैं तो
रवि, तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, मुझे बहुत खुशी होती है तुम्हें देखकर। मैं जानती हूँ कि तुम कमल के सच्चे दोस्त हो, हर वक्त उसकी मदद करना चाहते हो, लेकिन बेटा सच तो ये है कि तुम्हारी ये मदद उसका बुरा कर रही है।
नहीं आंटी जी, ऐसा मत कहिए, मैं कभी रवि का बुरा नहीं कर सकता।
बेटा तुम उसके सारे काम कर देते हो, जिससे वो लापरवाह होता जा रहा है। तुमने देखा ना पिछले एग्जाम्स में उसके मार्क्स कितने कम थे? कमल मेरी बात बिल्कुल नहीं सुनता, वो पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लगाता। मैं जानती हूँ कि वो अपना हर काम तुमसे ही करवाता है। अब तुम ही बताओ, क्या ये सही है?
नहीं आंटी जी, ये बिल्कुल सही नहीं है। मुझे आपकी बात समझ में आ गई है। अब से मैं कमल का कोई काम नहीं करूंगा और उसे अपने साथ पढ़ने को कहूंगा।
इतना कहकर रवि वहां से चला जाता है। उसने तय कर लिया था कि अब वो कमल की पढ़ने में मदद करेगा और इस बार उसे अच्छे नंबरों से पास करवा कर ही रहेगा। फिर अगले दिन स्कूल में जब कमल उससे मिलता है तो रवि उससे कहता है,
कमल भाई, आज मुझे तेरी मदद की जरूरत है। मेरी मम्मी की तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मुझे आज घर के सारे काम करने हैं, तो आज तू मेरा होमवर्क कर देना, ठीक है?
रवि की बात सुनकर कमल के पसीने छूटने लगते हैं। उसने रवि को कोई जवाब नहीं दिया तो रवि ने उससे कहा,
क्या हुआ कमल, तू चुप क्यों है? चल अब टाइम वेस्ट मत कर, मेरी कॉपियां ले और सारा काम कर देना, ठीक है? यार मैं कर तो देता यार, पर वो यार पता है आज ना मुझे ना वो फुटबॉल प्रैक्टिस के लिए जाना है यार, फुटबॉल प्रैक्टिस, वो टीम सिलेक्शन होने वाला है ना यार। अच्छा मैं चलता हूँ यार, सॉरी यार।
रवि उससे कुछ कहता उससे पहले ही कमल वहां से चला गया। रवि समझ गया था कि कमल उसके सामने बहाना बनाकर गया था, लेकिन फिर भी उसे बुरा नहीं लगता। उसे लगा कि कमल पढ़ने से जी चुरा रहा है, इसलिए उसने होमवर्क करने से मना कर दिया। रवि उसके पीछे जाता है। कुछ ही दूर जाकर कमल को उसके कुछ और दोस्त मिल जाते हैं। वो रुककर उनसे बातें करने लगता है। रवि उससे बात करके उसे पढ़ाई की अहमियत समझाना चाहता था, लेकिन दूसरे दोस्तों के बीच उसे कुछ भी कहना ठीक नहीं लगा। वो साइड में रुककर कमल के अकेले होने का इंतजार करने लगा। कमल नहीं जानता था कि रवि उसके पीछे है। उसके दूसरे दोस्त भी रवि को नहीं देख पाते। वो सभी आपस में बातें कर रहे थे।
अरे कमल, क्या हो गया? तुझे इतना पसीना क्यों आ रहा है? किससे रेस लगा रहा था तू? अरे और किससे, उसी बेवकूफ रवि से। पता नहीं आज क्या हो गया उसे, मुझसे कह रहा था कि उसका होमवर्क कर दूं। क्या मजाक है यार।
कमल की बात सुनकर उसके सारे दोस्त हंसने लगते हैं। कमल की बात सुनकर रवि पीछे हट जाता है और दीवार की आड़ में छिपकर उनकी बातें सुनने लगता है। तभी कमल का दोस्त उससे कहता है,
तो फिर क्या बोला तूने रवि को? बोलना क्या था, झूठ बोलकर पीछा छुड़ा लिया मैंने। अच्छा, पर कहीं वो बुरा तो नहीं मान जाएगा? तू कुछ भी बोल कमल, पर सच तो यही है कि रवि की वजह से ही तू पास हो पाता है। तेरा होमवर्क वो करता है, सारे असाइनमेंट भी तू उसी से बनवाता है। मैंने देखा है एग्जाम में भी वो तुझे ही सब बताता है। देख ले भाई, कहीं उसे पता चल गया कि तू सिर्फ अपने मतलब के लिए उसका दोस्त है, तो कहीं ये dosti dushmani में ना बदल जाए। अरे तो दुश्मनी होती है तो हो जाए ना, मैं क्या डरता हूँ किसी से। और वैसे भी मुझे रवि की मूर्खता पर पूरा भरोसा है। इतने सालों से मैं उसे बेवकूफ बना रहा हूँ।
आज तक उसने मुझसे कोई सवाल नहीं पूछा। मैं जैसा कहता हूँ, वो बेवकूफ़ मान लेता है। <laughs> उसे कभी मेरी सच्चाई पता नहीं चलेगी और मैं हमेशा उसे ऐसी बेवकूफ़ बनाता रहूँगा। सच तो ये है कि उसकी और मेरी कोई बराबरी नहीं है। कहाँ मैं और कहाँ वो, एक नंबर का मूर्ख। <laughs>
इतना कहकर कमल जोर से हंसने लगता है। उसके दोस्त भी रवि का खूब मजाक उड़ाते हैं और पीछे खड़ा रवि ये सब सुन रहा था। उसकी आंखों में आंसू थे। उसे कमल की हकीकत पर भरोसा नहीं हो रहा था। वो वहां से चुपचाप चला गया। उस दिन वो बहुत उदास था। ये देखकर रवि की मां सुमित्रा ने उससे पूछा, अरे रवि, क्या हुआ बेटा? स्कूल जाते वक्त तो तू बहुत खुश था, अब क्या हो गया तुझे? रवि अपनी मां को कमल की सच्चाई बताता है और रोने लगता है। वो रोते हुए अपनी मां से कहता है,
माँ, कमल को ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने दोस्त से बढ़कर उसे अपना भाई माना। माँ, क्या वाकई में मैं इतना बड़ा मूर्ख हूँ कि कोई भी मुझे बेवकूफ़ बनाकर मेरा फ़ायदा उठा सकता है?
नहीं बेटा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बस तू भोला है बहुत, दिल का साफ है, इसलिए तुझे किसी की चालाकी समझ नहीं आती।
तो भी तो मैं मूर्ख ही हुआ ना माँ। कमल और उसके दोस्त भी यही कहकर मुझ पर हंस रहे थे।
कोई बात नहीं बेटा, उसने जो किया उसे तो तुम बदल नहीं सकते, लेकिन अब तुम्हें क्या करना है ये तुम्हारे ही हाथ में है। तुम मूर्ख हो या अक्लमंद, ये किसी और को नहीं बल्कि तुम्हें ही तय करना है। सुमित्रा की बात रवि को समझ आ जाती है। वो उसी दिन से कमल के सारे काम करना बंद कर देता है। कमल को ये सब खलने लगता है। वो रवि से बात करने की कई बार कोशिश करता है, लेकिन रवि कोई ना कोई बहाना बनाकर वहां से निकल जाता था। पर एक दिन कमल ने उससे साफ साफ पूछ लिया।
क्या बात है दोस्त, नाराज है क्या? नहीं नहीं, सब ठीक है, बस वो एग्जाम आने वाले हैं ना, तो उसी की तैयारियों में लगा हुआ हूँ। हाँ यार, मुझे भी तुझसे उसी बारे में बात करनी थी। तूने अपना साइंस प्रोजेक्ट तैयार कर लिया है क्या? नहीं, अभी नहीं। वैसे मैं सोच रहा था कि क्यों ना इस बार तू साइंस प्रोजेक्ट बना ले हम दोनों के लिए। मैं पर मैं मैं कैसे? नहीं भाई, वो एग्ज़ाम आने वाले हैं यार, पढ़ाई करनी है बहुत। और वैसे भी हर बार तू ही तो प्रोजेक्ट बनाता था ना, मेरा भी और अपना भी, तो इस बार भी बना लेना यार। नहीं, इस बार मेरा मन नहीं है। ऐसा करते हैं, साइंस प्रोजेक्ट तू बना ले और मैं अच्छे से पढ़ाई कर लेता हूँ। तो फिक्र मत कर, तेरा रोल नंबर तो मेरे बाद ही है ना। एग्जाम में मैं तुझे सब कुछ बता दूंगा।
कमल रवि को बहलाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन इस बार उसकी एक नहीं चली। उसे रवि की बात माननी ही पड़ती है। हालांकि उसे इस बात की तसल्ली थी कि अब उसे एग्जाम के लिए बिल्कुल भी पढ़ाई करने की जरूरत नहीं थी। वो रवि के भरोसे रहकर बिल्कुल नहीं पढ़ता और साइंस प्रोजेक्ट बनाने में लग जाता है।
वो अपने और रवि दोनों के लिए साइंस प्रोजेक्ट तैयार करता है। कमल और रवि दोनों को उस प्रोजेक्ट के लिए अच्छे मार्क्स मिलते हैं। फिर एग्ज़ाम का दिन आता है, लेकिन रवि कमल से अलग सीट पर बैठा होता है। ये देखकर कमल के होश उड़ जाते हैं। वो रवि से कहता है,
अरे रवि, तू यहाँ क्यों बैठा है? मेरे पास क्यों नहीं बैठा? अरे वो मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे खिड़की के पास बैठना है ताकि अच्छे से सारा पेपर कर सकूं। मैंने सर को बता दी है ये बात, उन्होंने मुझे परमिशन दे दी है। अ, लेकिन भाई मैं मैं कैसे करूंगा पेपर?
कमल रवि से ज़्यादा कुछ कह पाता उससे पहले ही टीचर सभी बच्चों को एग्ज़ाम पेपर बांटने लगते हैं। कमल को ना चाहते हुए भी अपनी सीट पर जाकर बैठना पड़ता है। उसे पेपर में कुछ भी नहीं आता था। वो तो पूरी तरह से रवि के भरोसे था। उसे समझने में देर नहीं लगी कि रवि ने यह सब जानबूझकर किया है। एग्ज़ाम खत्म होने के बाद कमल रवि के पास जाता है और गुस्से में उससे कहता है,
रवि, तूने मुझसे साइंस प्रोजेक्ट बनवा लिया अपना और एग्जाम में मुझसे दूर जाकर बैठ गया। तूने तो मेरी मदद करने का वादा किया था ना? तू तो बड़ा धोखेबाज निकला। क्यों किया तूने मेरे साथ ऐसा? क्योंकि तू मेरे साथ यही करता आ रहा है। तेरा सच्चा दोस्त था मैं ना, जिसकी कदर तूने नहीं की। अब तो ये जान ले कि अब से ना तो मैं मूर्ख हूं और ना ही तेरा दोस्त।
इतना कहकर रवि वहाँ से चला जाता है। कमल के पास पछताने के सिवाय कोई चारा नहीं था। उसने ना सिर्फ़ रवि जैसा अच्छा दोस्त खोया था, बल्कि अब वो खुद की नज़रों में भी गिर गया था, जिसे वो अपना मूर्ख दोस्त समझता रहा। वो तो एक अक्लमंद दुश्मन निकला, जिसने उसका किया उसे लौटाकर उससे अपना बदला ले लिया था।